हेलो गाइस मैं आज आपको जिखाने जारू कैसे आप MIUI में third party theme इंस्टॉल करते होंगे तो आपको कुछ इस टाइप करा रहाता होगा मैं आपको दिखाता हूँ themes from third party source are not supported error download auth rejected 402 अब बात आती है इसको कैसे fix करें इसको fix करने के लिए आपको एक link है उस पर विजिट करना पड़ेगा और वहां पर third party themes यूज़ करने के लिए अप्लाई करना पड़ेगा ब्राउजर में जाईए और वो link है वो open करिए मैंने वो link description में दे दिया है आप वहां से visit कर सकते हैं designer.siaomi.com link open करिए फिर आपको login करने को बोलेगा अपने me icon में आप login कर लीजिए in my case मैं already apply कर चुका हूँ तो मुझे कुछ form fill up करने को नहीं आ रहा है कि आप MIUI designer theme में मुझे apply करने के लिए आपके case में form fill up करने को आएगा आप वो form fill up कर लीजिए कोई बिल्कुल भी टफ नहीं आप आराम से कर लेंगे फिर दो तीन दिम बाद आपको उसी mail पे आपको mail आएगा जिस mail से आपका MI account से tweeted है देखे मुझे mail आया है Xiaomi की तरफ से कि आप third party theme install कर सकते हैं लाली चाइनीज में लिखाया है Google Translate पे आप यूज़ कर सकते हैं इसके बाद आप कोई भी third party theme install कर सकते हैं बिना किसी problem के